दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिखा हुआ है क्लेम your free domain, ठीक है। तो ये जो है डोमेन फ्री में मिला है और यहाँ पे देख सकते हो कि जीरो रुपीज, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये डोमेन जो है आपको कैसे मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हो कि डॉट कॉम डोमेन है, तो आप लोगों को कैसे मिलेगा, ठीक है। पूरे जो है एक साल के लिए जो है आपको फ्री में मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करूंगे तो यहाँ पे होगा क्या कि हमारा डोमेन जो है रजिस्टर हो जाएगा। तो ये सब कैसे होगा वो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ से जो है सबसे पहले करेंगे बैक। बैक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे हमें करना क्या पड़ा कि एक जो है प्रीमियम वेब होस्टिंग लेना पड़ा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब आप होस्टिंग लोगे Hostinger से तो आपको जो है फ्री में एक डोमेन भी मिलेगा, और फ्री में डोमेन ही नहीं मिलेगा, आप जो है वर्डप्रेस पे वेबसाइट को क्रिएट कर पाओगे और वर्डप्रेस पे जो है एक होस्टिंग के अंदर में कितना वेबसाइट क्रिएट कर पाओगे वो सारा जानकारी देने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता था कि यहाँ पे जो है Hostinger जो है फ्री में डोमेन देगा कि नहीं देगा, अगर हम वेब होस्टिंग को बाय भी कर लेते हैं तो। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो कि मैं वेब होस्टिंग को बाय कर लिया हूँ और आपको बता भी दिया हूँ कि claim your free domain any time, ठीक है। इसको हम एनी टाइम कभी भी जो है हम रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्त, आप लोगों को जैसे होस्टिंग बाय करना होगा, अगर होस्टिंग बाय करोगे तभी जो है आप लोगों को फ्री में डोमेन मिलेगा। और होस्टिंग जब बाय करोगे तो उसमें क्या क्या फ्यूचर आपको मिलेगा, चलिए इसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। तो देखो दोस्त, नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है और अभी जो है ऑफर चल रहा है और यहाँ पे अभी देख सकते हो कि 149 है, यहाँ पे देख सकते हो मंथली, और यहाँ पे आप जो है क्लेम इसे कर सकते हो। लेकिन उसके बाद जो है नीचे की ओर आएंगे तो इसके अंदर में एक ही प्लान नहीं है, तीन प्रकार का प्लान है। यहाँ पे देख सकते हो प्रीमियम प्लान है, बिजनेस, क्लाउड, स्टार्टअप। तो दोस्तों अगर आप शुरुआत कर रहे हो तो देखो आप जो है बिजनेस प्लान से, प्रीमियम प्लान से या ज्यादा आपका बजट है तो क्लाउड स्टार्टअप से भी यहाँ पे शुरुआत कर सकते हो। लेकिन चलो दोस्त कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप प्रीमियम प्लान भी लेते हो यहाँ पे तो प्रीमियम प्लान के साथ भी आपको जो है यहाँ पे देख सकते हो कि फ्री डोमेन लिखा हुआ है, फ्री डोमेन आपको मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड वेबसाइट को इसके अंदर में होस्ट कर सकते हो। एक डोमेन तो आपको फ्री में मिलेगा ही, लेकिन अगला बेर अगर आप चाहो कि वेबसाइट बनाना तो उसके लिए अलग से डोमेन बाय करना पड़ेगा और इसके अंदर में होस्ट कर सकते हो आप। यहाँ पे देख सकते हो फ्री ईमेल आपको मिलेगा, जो प्रोफेशनल ईमेल होता है, फ्री एसएसएल मिलेगा, बिंद वेट मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको बहुत कुछ मिल जाता है, आप आके देख लेना, ठीक है। नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस पेज का लिंक मिल जाएगा। बाकी चलिए इसको बाय कैसे करना है, Coupon Code भी आप लोगों को दे देता हूँ, जिससे कि होगा क्या कि आप लोगों का जो प्राइस है वो घट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो है आपको बाय करना होगा, एड टू कार्ट पे आपको क्लिक करना है। एड टू कार्ट पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से जो है पेज आ जाएगा, ठीक है। तो पेज आने के बाद जो है यहाँ पे देख सकते हो वन मंथ से लेकर अड़तालीस मंथ तक के लिए आप बाय कर सकते हो। लेकिन वन मंथ के लिए जो है आप कभी भी बाय मत करना, इससे कोई फायदा नहीं होगा। इसके अंदर में ना तो आपको फ्री डोमेन मिलेगा, ना इसमें अच्छे से सीख सकते हो, ना आप कुछ भी कर सकते हो। अगर आपको बाय करना होगा तो यहाँ पे जो है आपको बारह मंथ के लिए कम से कम बाय करना है, या नहीं तो चौबीस मंथ के लिए बाय करना है, अगर आपका ज्यादा बजट है तो 48 मंथ के लिए बाय करना है। अगर 48 मंथ के लिए बाय करते हो तो होता क्या है, जैसे कि एक साल जो है आपको सीखने में भी लग जाएगा, तो फिर भी जो है आप अच्छे से अपने वेबसाइट को रन कर सकते हो इसके अंदर में 48 मंथ के अंदर में, और आप जो है अर्निंग भी अच्छा खासा कर लोगे, ताकि 48 मंथ के बाद अगर आप रिन्यूएबल भी कराओगे तो आपको बहुत आसान लगेगा, ठीक है, क्योंकि अर्निंग आपकी चालू रहेगा तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे 12 मंथ के लिए सेलेक्ट कर सकते हो या 24 मंथ के लिए। चलिए यहाँ पे 48 मंथ के लिए सेलेक्ट है तो मैं सेलेक्ट रहने देता हूँ, बाकी आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है, कि यहाँ पे जो है क्या क्या है। तो उसके बाद जो है जैसे कि इसके अंदर में बहुत सिंपल है दोस्तों, सबसे पहले जो है आप इसके अंदर में गूगल से लॉगिन कर लेना, ठीक है। गूगल से लॉगिन करने के यहाँ पे ऑप्शन आएगा, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन आएगा, लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि मैं लॉगिन कर रखा हूँ और मैं वेब होस्टिंग को बाय कर ही रखा हूँ। तो यहाँ पे जो भी चीज़ है वो यहाँ पे डिटेल मेरा आ रहा है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो कि इक्कीस हजार छह सौ रुपया होता है दोस्तों, लेकिन अभी जो है पचहत्तर परसेंट जो है ऑफ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि चौरासी सौ उनचालीस रुपया है टोटल अभी प्राइस। लेकिन आप टेंशन मत लो, अभी यहाँ पे Coupon Code को यूज करेंगे तो और भी कम हो जाएगा। तो Coupon Code मिलेगा कहाँ, तो आप लोगों को बता देता हूँ। तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, Coupon Code तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन free online WordPress full course भी मिलेगा, जिसके जरिए जो है आप अपने वेबसाइट को अच्छे से क्रिएट कर सकते हो और आप भी अर्निंग कर सकते हो। तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद free online WordPress full course मिलेगा, उस पर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी डिटेल है आप पढ़ लेना। पढ़ने के बाद जो है इसके अंदर में जो है आपको पूरा फुल जानकारी मिलेगा, कैसे वेब होस्टिंग बाय करना है, कैसे क्या करना है, कैसे वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना है, कैसे थीम ऐड करना है, कैसे प्लगइन ऐड करना है, वो पूरा जानकारी मिलेगा। बाकी चलिए दोस्त अभी आपको बता देता हूँ कि बाय कैसे करना है। तो यहाँ पे जो है आपको डिस्क्रिप्शन दिख जाता है, यहाँ पे वेब होस्टिंग का लिंक भी मिल जाएगा और यहाँ पे जो है Coupon Code भी मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे क्या है कि Coupon Code को कर लेता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे फ्री व्हाट्सअप सपोर्ट भी है, तो यहाँ पे जो है व्हाट्सअप सपोर्ट ले सकते हो। बाकी चलिए दोस्त यहाँ पे अब आपको बता दूं कि फुल कोर्स का लिंक जो मिलेगा तो उसके अंदर में भी Hostinger का लिंक मिलेगा या अलग से भी आपको लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो जाना नहीं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फ्री ऑनलाइन वर्डप्रेस का जो लिंक है उस पर क्लिक करके इसको कर लेना ओपन, और यहाँ से जो है कर लेना आप नीचे आके यहाँ पे Coupon Code, ठीक है। यहाँ पे फिर से कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। ये Coupon Code है, इससे जो है आपका प्राइस जो है थोड़ा सा घट जाएगा, दस परसेंट घट जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है चलिए बैक चलते हैं, ठीक है। बैक चलने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि चौरासी सौ उनचालीस रुपया है, तो यहाँ हैव ए Coupon Code पे क्लिक करेंगे और इसके अंदर में जो है Coupon Code को कर देंगे पेस्ट। पेस्ट करने के बाद इधर जो है अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद होगा क्या कि यहाँ पे चौरासी सौ उनचालीस था, अब यहाँ पे देख सकते हो कि पचहत्तर सौ पंचानवे हो गया, यानी यहाँ छिहत्तर सौ रुपये हो जाएगा, ठीक है। तो इतना जो है रेट कम हो गया, ठीक है। बाकी उसके बाद जो है अब आपको बता दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि पचहत्तर सौ पंचानवे है। अगर मैं यहाँ पे बारह मंथ के लिए अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे बारह मंथ के लिए, तो यहाँ पे देख लेते हैं इसका रेट कितना निकल के आता है, ठीक है।
तो यहाँ पे देख सकते हो कि पैंतालीस सौ बासठ रुपया है कूपन कोड डालने के बाद, नहीं तो ज्यादा होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो। बाकी इसी प्रकार से अगर हम बारह मंथ के लिए अगर सेलेक्ट करके देखें तो यहाँ पे जो है आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो सत्ताईस सौ नब्बे रुपया है, तो कुछ खास ज्यादा नहीं है। आप जो है हंड्रेड वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो, इसमें वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर सकते हो। मैं अभी आप लोगों को वर्डप्रेस इंस्टॉल करके भी बताऊंगा, ठीक है। बाकी रह गई पेमेंट की बात दोस्तों, तो यहाँ पे क्या है कि पेमेंट जो है आप किसी भी प्रकार से कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे जो है एक पेटीएम का भी ऑप्शन आता है, ठीक है। तो पेटीएम से भी आप पेमेंट कर सकते हो। पेटीएम से पेमेंट करोगे तो वहां पे जो है ऑटो रिन्यूएबल का कुछ यहाँ पे ऑप्शन नहीं आएगा। जितने का प्रोडक्ट यहाँ पे दिख रहा है सत्ताईस सौ नब्बे का, तो सत्ताईस सौ नब्बे जो है आपके खाते में होना चाहिए और आप बाय कर लोगे। नहीं तो वैसे जो है पाँच हजार, छह हजार, सात हजार का लिमिट लग जाता है ऑटो रिन्यूएबल के चक्कर में। लेकिन यहाँ पे पेटीएम से अगर आप बाय करते हो तो आपका जो है सत्ताईस सौ नब्बे रहेगा खाता में, तो उतने ही में बाय हो जाएगा। बाकी चलिए दोस्त, हमने तो बाय तो कर लिया है। यहाँ पे जो है claim your free domain any time जो है लिख के आ रहा है, तो हमें जो है डोमेन को क्लेम करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें जो है करना क्या है कि एक अच्छा सा जो है माइंड में नाम को सेलेक्ट करना है, क्योंकि वो जो नाम है बहुत ही अच्छा होना चाहिए। तो मैं जो है सेलेक्ट करके रखा हूँ। तो नाम जो है दोस्तों हमने सेलेक्ट करके रखा है। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि क्लेम डोमेन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे जो है हमारा जो नाम है वेबसाइट का वो पेस्ट करेंगे, और इधर जो है आप डॉट इन जो लिखा हुआ है तो यहाँ पे जो है डॉट कॉम सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि ये जो डोमेन है ये टॉप लेवल का डोमेन है, ठीक है। उसके बाद चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करेंगे, उसके बाद जो है यहाँ पे देख रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लेम योर फ्री डोमेन। यहाँ पे वन ईयर के लिए जो है आप फ्री में रजिस्टर कर सकते हो। बाकी अगले साल जो है होगा क्या कि एक साल पूरा होने के बाद इस डोमेन का भी चार्ज आपको देना पड़ेगा। अभी जो है जीरो रुपीज में इसे क्या कर सकते हो कि ले सकते हो। तो चलिए यहाँ क्लेम डोमेन पे क्लिक करते हैं और उसके बाद जो है यहाँ पे हमारा डोमेन होगा क्या, रजिस्टर हो जाएगा, ठीक है। रजिस्टर होने के बाद जो है यहाँ पे जो भी है आपका कंट्री वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। तो मैं जो है दोस्त इंडिया से हूँ, बाकी यहाँ पे पर्सनल पे ही रहने देना। यहाँ पे आप लोगों के पास तो कोई कंपनी तो होगा नहीं, इसीलिए पर्सनल पे रहने देना। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना। नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी डिटेल है वो आप जो है यहाँ पे दे देना, ठीक है। यहाँ पे स्टेट है तो स्टेट में जो भी चीज है मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे जो भी एड्रेस है आप दे देना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमने पूरा डिटेल दे दिया है, ठीक है। आप भी जो है अपना डिटेल दे देना, बहुत ही सिंपल है। आधार कार्ड के पीछे जो है आपके जो है पूरा एड्रेस लिखा रहेगा, वही सेम दे देना, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे फोन नंबर जो भी मांगेगा वो सब दे देना। उसके बाद इधर जो है फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना, ठीक है। फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रजिस्टरिंग डोमेन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होगा और यहाँ पे आपका डोमेन जो है रजिस्टर हो जाएगा।
तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि डोमेन जो है रजिस्टर हो चुका है, ग्रेट न्यूज लिख के आ चुका है। अब इधर जो है कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे डोमेन जो है आप देख सकते हो कि एक्टिव हो चुका है। एक्टिव होने के बाद जो है अब मैं यहाँ पे करूंगा क्या, यहाँ पे जैसे कि हमें जो है वेबसाइट को क्रिएट करना है तो सबसे पहले जो है यहाँ से कर लेते हैं कॉपी, ठीक है। यहाँ आपको दिखेगा इस डोमेन वाले सेक्शन के अंदर में दिखेगा, ठीक है। अगर आप गूगल से लॉगिन करते हो, अगर ये लॉग आउट हो जाता है तो गूगल से ही डायरेक्ट फिर इसमें लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्त यहाँ पे क्या है कि वेबसाइट पे क्लिक करेंगे। अब वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद जो है क्रिएट और माइग्रेशन ए वेबसाइट लिखा हुआ है, तो इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है होगा क्या कि यहाँ पे पेज होगा ओपन, ठीक है। तो होने दो। यहाँ पे अब इस तरीके से पेज आएगा तो यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद इधर जो है नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ जो है वर्डप्रेस को सेलेक्ट रहने देंगे और उसके बाद क्रिएट विथ वर्डप्रेस, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे जो भी चीज है यहाँ पे एडमिनिस्टर पासवर्ड जो है अगर आपको देना है तो यहाँ पे दे देना, ठीक है। चलिए मैं दे देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे भाषा जो है सेलेक्ट कर लेना, अपना जो है यहाँ पे ईमेल एड्रेस दे देना। उसके बाद जो भी कुछ है यहाँ पे देख सकते हो, पासवर्ड देने के बाद पूरा सेलेक्ट हो चुका है। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना ताकि आपको ही फायदा होगा, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे इस तरीके से पेज आता है तो कट कर देंगे। और कट करने के बाद अगर आपका ऑनलाइन स्टोर बनाना चाहते हो या ब्लॉग बनाना चाहते हो, मैं जो है ब्लॉग बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पे जो है नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे स्टैंडर्ड थीम जो है आ जाता है, यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। स्किप करने के बाद जो है होगा क्या कि यहाँ यस प्लीज जो है रिकमेंडेड लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो प्लगइन जो है मैनुअली हम जो है इसके अंदर में इंस्टॉल करेंगे, या नहीं तो इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो या इसे जो है स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। स्किप करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है आपने जो डोमेन रजिस्टर किया है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो आने के बाद इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद जो इंडिया है तो इंडिया पे ही रहने देना। अब बाकी जो भी सेलेक्ट करना चाहते हो वो सेलेक्ट कर लेना, जिस भी कंट्री से हो वो। तो मैं यहाँ इंडिया से हूँ, इंडिया सेलेक्ट पहले ही से है और नहीं होगा तो सेलेक्ट कर लेना। बाकी चलिए इधर जो है नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इधर जो है इंस्टॉलिंग वर्डप्रेस हो रहा है, बहुत ही सिंपल है और आप लोगों को मैं अभी बता देता हूँ वर्डप्रेस इंस्टॉल होने के बाद कि आगे जो है करना क्या क्या चीज है। दोस्तों वर्डप्रेस इंस्टॉल होने के बाद इस प्रकार से जो है आप देख सकते हो कि यहाँ पे आ चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्त अब यहाँ पे हमें करना क्या है, जैसे कि अगर आप लोगों को वर्डप्रेस को ओपन करना होगा, एडमिन पैनल पे जाना होगा, तो यहाँ जो है आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ठीक है। डैशबोर्ड पे हमने आ गया और यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो इधर जो है होगा क्या कि ये जो है रीडायरेक्ट करेगा आपके एडमिन पैनल पे।
जो कि अभी जो है आपका डैशबोर्ड दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये इस प्रकार से डैशबोर्ड आ चुका है। तो इसके अंदर में अगर आप कुछ भी प्लगइन इंस्टॉल करना चाहते हो, परमा लिंक सेट करना चाहते हो, थीम ऐड करना चाहते हो, कुछ भी आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे अभी विजिट साइट पे क्लिक करेंगे तो होगा क्या कि अभी जो है इसके अंदर में सिंपल थीम ऐड होगा, यहाँ पे देख सकते हो। दोस्तों अगर आप जो है कंप्लीट वेबसाइट जो है बनाना चाहते हो, ठीक है, यहाँ तक तो हमने पहुंच गया, ठीक है, यहाँ तक तो हमने वर्डप्रेस को इंस्टॉल करके पहुंच गया। अगर आप लोगों को कंप्लीट वेबसाइट बनाना होगा तो देखो यहाँ पे जो है एक कोर्स ही जो है मैं बना दिया हूँ, दो घंटे सात मिनट का कोर्स है ये, ठीक है, ये बिल्कुल फ्री है। तो आप इसे देख के आप जो है अपना फ्री में वेबसाइट बना सकते हो। नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है फ्री ऑनलाइन वर्डप्रेस का मिल जाएगा कोर्स, उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप इसी पेज पे आ जाओगे। पेज पे आने के बाद इसको देख लेना और इसमें जो है हमने अर्निंग प्रूफ भी दिखा रखा है। बाकी हाँ, Hostinger का लिंक भी मिल जाएगा, कूपन कोड भी मिल जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे व्हाट्सअप सपोर्ट भी मिलेगा। तो चलिए दोस्त, जो भी कुछ है मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पे आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे अब चलिए इस तरीके से आ चुका है। बस यहाँ पे क्या है कि आपको करना क्या है, गूगल से जो आप Hostinger को लॉगिन करोगे तो लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद जो है इस तरीके से जो है आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। अगर होम पे भी रहेगा इस तरीके से, यहाँ पे होम पे भी, तो यहाँ पे क्या करना कि इस पे जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो है होगा क्या कि इस प्रकार से जो है फिर से यहाँ पे पेज आएगा आपके सामने में। तो यहाँ जो है एडमिन पैनल पे क्लिक करके आप जो है अपने डैशबोर्ड को आप ओपन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे तो दोस्तों चलिए यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद जो भी कुछ है इसके अंदर में जो है हम एडिट कर सकते हैं। ये जो है हमारा डैशबोर्ड मिल जाता है, वेलकम टू वर्डप्रेस। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे अब फाइनल एक ही चीज बताना चाहूंगा कि ये तो आधा अधूरा जो है काम हो गया। अगर आप वर्डप्रेस को फाइनल करना चाहते हो तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके free online WordPress full course को देख सकते हो। और यहाँ पे आपको जो है सोलह स्टेप भी कंप्लीट करने के लिए मिलेगा, इसी वीडियो के अंदर में जानकारी मिलेगा। तो चलिए यही जानकारी आप लोगों को देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है Like. अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका जानकारी मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।